शरीर का काला होने लगना, शरीर का दुबला पतला होने लगना, ठंडी बहुत होने लग जाना या ठंडी बहुत लगना, ये सारी की सारी बीमारियां वायु के रोग है और उस वायु रिलेटेड रोगों में अखरोट खाना आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा। नमस्कार, आज हम बात करेंगे वात के लिए एक कमाल के टॉनिक के बारे में जिसका नाम है आक्षोटक, जिसे आप आम बोलचाल की भाषा में अखरोट भी बोलते हैं या walnut कहा जाता है। तो ये जो अखरोट होता है इसके क्या-क्या गुण Ayurveda में बोले हैं और किन लोगों के लिए ज़्यादा फायदेमंद है, पूरी जानकारी इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का Mishraveda में और आज का टॉपिक है अखरोट walnut के फायदे। देखिए, सबसे पहले Ayurveda में इसे ऐसे बोला है कि बादाम के जितने फायदे आपको मिलते हैं वो सब के सब फायदे अखरोट खाने से मिलेंगे। क्यों? क्योंकि इसके गुण बताते हुए Ayurveda में इसे स्निग्ध उष्ण ऐसे करके बोला है। स्निग्ध अर्थात ये चिकना होता है नेचर में। अब वात रिलेटेड आपको जो भी बीमारियां याद आती है, वात है क्या, तो हम सभी जानते हैं Ayurveda में सारी बीमारियों का इलाज वात, पित्त, कफ इन तीन चीज़ों के आधार पर होता है। तो उसमें से जो वात है वो सबसे पावरफुल होता है, वो सारी बीमारियों का लीडर है और सबसे ज़्यादा रोग वायु के कारण होते हैं, ये सब आप सभी जानते होंगे। अब वात का जो नेचर है वो क्या है, रुक्ष, ड्राई। तो उस ड्राइनेस को कम करने वाली ऐसी दवा जो कि ब्रेन को टॉनिक देने का काम करे, उसमें से एक है अखरोट। ये क्योंकि चिकनी होती है नेचर में और ये भारी हैवी टू डाइजेस्ट होती है, इसलिए वात क्या है, ड्राई है और हल्का है, तो उसके टोटल अपोजिट ये नेचर में है। तो ये कमाल की दवा है वात के लिए। प्लस ये खाने में मधुर होती है, स्निग्ध होती है और ये नेचर में गर्म है, तो वात के लिए ये परफेक्ट टॉनिक है। अब एक्सटर्नल यूज़ में आपको वात से रिलेटेड कोई भी तकलीफ हो, मतलब वायु के कारण आपको शरीर में सूजन आ गई हो, वायु के कारण आपको पिंपल्स आ गए हो, वायु के कारण आपकी ड्राई स्किन हो रही हो, या वायु के कारण आपको चेहरे पे झाइयाँ आने लग गई हो, चेहरे पे काले काले दाग होने लग गए हो, शरीर में कहीं भी कालापन होने लग गया हो, उसमें अखरोट फायदेमंद होगा। क्योंकि वात रिलेटेड जो बीमारियां हैं उसमें कार्श्य कार्ष्णोष्ण कामत्वम ऐसे करके अष्टांग संग्रह या अष्टांग हृदय में लिखा है। मतलब शरीर का काला होने लगना, शरीर का दुबला पतला होने लगना, ठंडी बहुत होने लग जाना या ठंडी बहुत लगना, ये सारी की सारी बीमारियां वायु के रोग है और उस वायु रिलेटेड रोगों में अखरोट खाना आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा। तो, तो शरीर में कहीं भी ब्लैक कलर या वात के कारण इश्यूज है, इसको आप पीस के वहाँ पे पेस्ट जैसा चेहरे वेहरे पे लगाने के लिए, आंखों के नीचे डार्क सर्कल होने लग गया है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो गए या काले धब्बे वब्बे होने लग गए तो यूज़ कर सकते हैं। इंटरनल खाने से इसके क्या-क्या फ़ायदे होंगे, तो सबसे पहला ये ब्रेन के लिए एक बहुत अच्छा टॉनिक है। इसका अगर आप स्ट्रक्चर देखेंगे तो जो आपका ब्रेन होता है वो भी कुछ ऐसे ही, जब अखरोट के आप फल को कंबाइंड ऐसे मिलाते हैं तो आपका जो ब्रेन है वो भी कुछ इस तरह का ही होता है। तो दिमाग पे ये बहुत अच्छा काम करता है। आप में से ऐसे लोग जिनको बहुत ज़्यादा विचार आता है, दिमाग में खट पीट खटाक पिटुक चालू रहता है, रात में सो नहीं सकते, जिनका दिमाग बोलते हैं ना दिमाग शांत नहीं होता, ऑल द टाइम कुछ ना कुछ चालू ही रहता है और उस खटपिट के कारण जिनको निद्रा नाश हो गया है, निद्रा नाश मतलब बिल्कुल भी नींद नहीं आती, रात भर यहाँ से वहाँ करवट बदलते रहते हैं, मोबाइल में स्क्रॉल करते रहते हैं। आप में से ऐसे लोग जो कि 50 के ऊपर हैं या आपने एक्सपीरियंस किया होगा कि दिन में थोड़ा बहुत ऐसे झपकी आती है पर रात के समय पे नींद एकदम ही गायब हो जाती है। अगर ये कंसर्न है आपका और दिमाग के विचार बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, दिमाग बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गया है, आप में से ऐसे लोग जो कि बहुत ज़्यादा मास्टरबेशन करते हैं शुक्र धातु का क्षय होने के कारण या किसी कारण से बहुत स्ट्रेस लेने के कारण, अब आपने देखा होगा कि दिमाग बहुत जल्दी थक जाता है, थोड़ा सा 2-5 मिनट काम करते हैं और ऐसे लगता है कि बस बैटरी गई। या जो लोग ऐसी कंप्लेंट करते हैं कि दिमाग में एकदम खालीपन है, कुछ समझ में नहीं आता, केवल हवा घूम रही है, ऐसी सारी की सारी प्रॉब्लम में आप अखरोट यूज़ कर सकते हैं। जिन लोगों को नर्व पेन होता है, नसों में जिनको पेन होता है, ठीक है, इस तरह का हमेशा लगता है कि शरीर में कहीं ना कहीं दर्द होते रहता है, उन सारी कंडीशंस में आपके लिए अखरोट फायदेमंद रहेगा। फिर ये ब्रेन को, ये स्पेशली मज्जा धातु को नरिशमेंट करने का काम करता है, तो ये ब्रेन को बहुत अच्छा टॉनिक देने का काम करता है। आप में से ऐसे लोग जिनको ब्रेन में एट्रोफी होने लग गई है या पैरालिसिस हुआ था या किसी भी कारण से दिमाग की कमजोरी होने लग गई है, चीज़ें याद नहीं रहती, सुनते हैं तुरंत भूल जाते हैं, उन सारे लोगों को अखरोट जरूर खाना चाहिए, बहुत अच्छा फायदा करेगा। फिर अखरोट किसके लिए अच्छा है? जो कि शरीर को बढ़ाना चाहते हैं। इसके बारे में गुरु उष्ण ब्रह्मणम ऐसे करके Ayurveda में शब्द आया है, अर्थात जो शरीर का नरिशमेंट करना चाहते हैं, जो शरीर को बढ़ाना चाहते हैं, जो दुबले पतले कमज़ोर हैं, बहुत वीक सा शरीर है, या कोई पुरानी बीमारी हुई थी उसके कारण शरीर एकदम सूख गया है, जैसे लंबे समय से डायबिटीज़ था और अब शरीर एकदम सूख गया है, या टीबी हुई थी और शरीर दुबला पतला हो गया है, या वाटर एनीमा एनीमा ये सब लेके शरीर को एकदम सुखा लिया है, गाल अंदर एकदम घुस गए, पहले अच्छे थे। तो जिनको भी अपने शरीर को बढ़ाना है, जिनकी धातुएं सूख गई हैं, उनको अपनी धातुओं को नरिशमेंट करना है, तो ये बहुत अच्छी दवा है। फिर इसके फायदे और बताते हुए इसे वृषम बल्यम ऐसे करके कहा है। वृष अर्थात ये शुक्र धातु को नरिशमेंट करने का काम करता है। तो आप में से ऐसे लोग जो कि बहुत ज़्यादा मास्टरबेशन करते हैं या जिनको जो ऑलरेडी वात प्रकृति के हैं, दुबले पतले कमज़ोर हैं, और जो ये कंप्लेन करते हैं कि जैसे ही शुक्र धातु मतलब डिस्चार्ज हुई तो शरीर एकदम ऐसा हो जाता है कि बस पूरी बैटरी निकल गई, शरीर में ताकत ही नहीं बची है, 3 5 7 7 दिन तक बॉडी को रिकवर होने के लिए टाइम लगता है, ठीक है, बहुत ही अल्प मात्रा में थोड़ा सा शुक्र बनता है और जब वो शुक्र या वीर्य निकलता भी है तो उसमें बहुत ज़्यादा पेन होता है। इन सभी लोगों को, या फिर जिनकी पास्ट हिस्ट्री है बहुत ज़्यादा मास्टरबेशन करने की, बहुत ज़्यादा सेक्सुअल एक्टिविटी करने की, और उनके कारण अगर उनका शुक्र धातु क्षय हो गया है, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, दो के दोनों लोगों को अगर आप कमज़ोर, दुबले पतले कमज़ोर हैं और शुक्र धातु को नरिशमेंट करना चाहते हैं तो आपकी डाइट में आप जो ये अखरोट है उसे डेफिनेटली ऐड कीजिए।
फिर अखरोट के और फ़ायदे बताते हुए इसे हृदयम कहा गया है, मतलब ये हार्ट के लिए बहुत अच्छा है। तो सिंपल सी बात है कि जिनको बहुत ज़्यादा अति चिंतन के कारण हार्ट रेट बहुत जल्दी बढ़ जाता है, बहुत जल्दी घबरा जाते हैं, बहुत जल्दी जिनको डर जाने का जिनका नेचर है कि थोड़ा सा भी साउंड सुन लिया या कहीं पे समझ डीजे वीजे म्यूज़िक बज रहा है वो सुन के हार्ट धड़ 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 होने लगता है, या कहीं पे मारपीट का सीन देख लिया तो बहुत जल्दी डर जाते हैं, या बस कोई भी कारण से जिनका हार्ट रेट अचानक से बढ़ जाता है, थोड़े से बोलते हैं ना डरपोक नेचर के हैं कि किसी को झगड़ा करते हुए कुछ देखा तो हाथ पैर कांपने लगते हैं, हार्ट रेट बहुत जल्दी जिनको घबरा जाने का, बहुत जल्दी पैनिक हो जाने का, बहुत जल्दी जिनको एनजाइटी या फिर स्ट्रेस एनजाइटी अटैक आते हैं कि हार्ट रेट बढ़ जाती है, हाथ पैर ऐसे कांपने लग जाता है, मुंह सूखने लगता है, ऐसे लोग अगर हार्ट को टॉनिक देने का काम करना चाहते हैं तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। फिर ऐसे कहा है क्षयाश्र, मतलब जिनका शरीर दुबला पतला कमज़ोर वीक है उनको तो फ़ायदा करेगा ही। किसी भी कारण से शरीर सूखने लग गया है तो अखरोट फ़ायदेमंद रहेगा। जिनके शरीर में खून की मात्रा कम बढ़ रही है, ऐसे लोग जो कि बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग करते हैं, ठीक, दिन में दो दो चार चार घंटा। अब जैसे कल हमारे पास एक पेशेंट आए थे तो वो डोंबिवली रहते थे और बांद्रा आते थे, तो मतलब डोंबिवली से वो ट्रेन पकड़कर फिर दादर आते थे, दादर से बांद्रा जाते थे, मतलब डेढ़ से दो घंटा आना, डेढ़ से दो घंटा जाना। और उनको टीबी भी कुछ टाइम पहले हुआ था, तो जब वो क्लिनिक में आए तो ऐसे एकदम सूखा सा शरीर था, ये सब एकदम अंदर घुसा हुआ था और पूरा शरीर ऐसे मतलब बोलते हैं ना तनतना रहा था, ऐसे काँप रहा था। इस तरह उनके लिए क्या अच्छा टॉनिक होगा? अखरोट। तो आप में से ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग करते हैं, जिनके शरीर में खून की कमी है, वो सब इसे यूज़ कर सकते हैं। आप में से ऐसे लोग जो कि ट्रैवलिंग ज़्यादा करने के कारण अगर शरीर में जलन होने लग गई है तो भी अखरोट आप खा सकते हैं। तो धातुओं पे ये दो धातु पे विशेष करके काम करता है। एक मज्जा धातु पे, ब्रेन पे विशेष इसका एक्शन है, आंखों पे इसका बहुत अच्छा एक्शन है, बोन मैरो पे बहुत अच्छा एक्शन है और खून बढ़ाने में ये आपके शरीर में मदद करता है। आप में से ऐसे लोग जिनको बहुत ही ज़्यादा कड़क मल होता है, बहुत ही ज़्यादा सूखा मल होता है, एकदम क्या बोलते हैं बकरी की तरह, बकरी का जैसे मल होता है ना वैसे सूखा सा मल थोड़ी सी मात्रा में निकलता है। ये प्रॉब्लम स्पेशली 45-50 के बाद जिनकी एज ज़्यादा बढ़ने लग गई है या जिन्होंने ज़्यादा लंबे समय तक वाटर एनीमा ऐसा कुछ किया है, उसके कारण जिनका शरीर सूखने लग गया है, उन सब के लिए ये बहुत अच्छी दवा है। ये वात के लिए परफेक्ट दवा है। कफ और पित्त रिलेटेड जिनको भी तकलीफ है उनको कम मात्रा में इसका प्रयोग करना चाहिए या इसे अवॉइड करना चाहिए। ठीक, कितना यूज़ कर सकते हैं? तो आप इसे खाने के लिए 5 से 10 ग्राम की मात्रा में, या अगर इस तरह की आपको ये चीज़ें मिलती है तो 4-6 आप इसको चबा चबा कर दूध के साथ, घी के साथ या डायरेक्ट भी खा सकते हैं। अखरोट का तेल भी मिलता है, तो 1 से 2 चम्मच तेल खाना खाने के पहले एक चुटकी सेंधा नमक के साथ लेंगे तो इसका इफेक्ट आपको ज़्यादा मिलेगा। अगर ब्रेन की कमजोरी बहुत ज़्यादा है तो रात को सोने समय, मतलब रात जब आपका शाम का खाना हो जाए तब एक चम्मच अगर आप अखरोट का तेल लेंगे तो ये ब्रेन को बहुत अच्छा टॉनिक देने का काम करेगा। आप में से ऐसे लोग जो दूध पीते हैं और दूध हजम होता है तो वो अखरोट को अगर चबा चबा कर दूध के साथ लेंगे तो ज़्यादा फास्ट आपकी मज्जा धातु को और आपके शुक्र धातु को ये नरिश करने का काम करेगा।
तो ये तो था walnut अखरोट, जो कि वात वालों की जो 80 बीमारियां हैं उसमें बहुत ही कमाल की दवा है। और उन सारी की सारी प्रॉब्लम में चाहे कोई भी कारण से आपकी धातुएं सूख गई हो, शरीर सूख गया हो, टीबी हुआ हो, कुछ भी हो, दुबला पतला कमज़ोर वीक जो कुछ भी हो, ड्राई स्किन हो, ड्राई हेयर हो, नाखून टूटने लग गए हो, उन सारी कंडीशंस में एज ए टॉनिक के तौर पे आप walnut डेली खा सकते हैं। कफ पित्त वाले इसे बहुत ही कम मात्रा में या एक से दो पीस से ज़्यादा यूज़ ना करें। तो ये था walnut के बारे में, और आप कौन सी चीज़ के बारे में वीडियोस देखना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।